हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा हम लिख रहे थे रंगों के नाम, तो हम शुरू करते हैं रंगों के नाम से। तो हम लिखते हैं आज पीला। हाँ जी, पीला। पीला हम कैसे लिखेंगे बेटा? हाँ जी, पीला लिखेंगे। सबसे पहले बेटा हम ये लाल लाइन के पास से शुरू करेंगे। पा बनाएंगे बेटा, सीधी लाइन, आधे से ज़्यादा कर्व करेंगे, छोड़ देंगे, सीधी लाइन, लाइन में लाएंगे बेटा। तो पी यानी किसकी आवाज़ आ रही है आपको? ई की मात्रा, तो हम इसको ई की मात्रा लगाएंगे। पी ला, ला, ला के साथ किसकी आवाज़ है? आ की मात्रा, ल आ ला। तो हमने क्या लिखा बेटा? ये पीला। ठीक है, तो हम लिखते हैं आगे नीला। नीला के लिए बेटा हम चोंच वाला ना बनाएंगे, नीचे जाएंगे बेटा। हाँ जी, ना, सीधी लाइन, ई की आवाज़ आ रही है तो हम इसको ई की मात्रा लगाएंगे। नी ला, सीधी लाइन बेटा, आधे से ऊपर से शुरू करेंगे, ऊपर गोलाई लेके इसको नीचे लाके लाइन से इसको मिला देंगे, आ की मात्रा, नीला। हमने क्या लिखा बेटा? पीला, नीला। अब आपने बेटा ऐसा ही यहाँ पे सुंदर सा लिखना है, बोल के लिखना, आपको मात्रा की पहचान होगी बेटा और आपको सुंदर सा लिख पाएंगे। लिखिए पीला, नीला। आगे बेटा हम लिखते हैं जानवरों के नाम। तो जानवर क्या होते हैं बेटा? जिसकी चार टांगें होती हैं, ठीक है, वो होते हैं जानवर। ठीक है, तो हम लिखते हैं बेटा गाय। गाय, गाय कैसे लिखते हैं बेटा? गा। पहले हम बनाएंगे ग, सीधी लाइन बेटा, आधे से ज़्यादा चोंच वाला हमारा बना ग। और हमने क्या बनाना है? गा, यानी कि ग के साथ आ की मात्रा, गा, य, य। हाँ जी, गाय। क्या है बेटा ये? गाय। ठीक है, आगे लिखते हैं बेटा हम बैल। बैल, बैल। सीधी लाइन बेटा, गोलाई करेंगे मोटाई में, वहीं ख़त्म करेंगे हमने जहाँ से शुरू किया था। बै यानी कि ए की दो मात्राएं, ए बैल। सीधी लाइन बेटा, आधे से ऊपर से शुरू करेंगे, वापस ऊपर जाएंगे, गोलाई करके इसको हम नीचे लाएंगे। तो हमने क्या लिखा बेटा? बैल, बैल। अब हम बोलेंगे बैल तो हमें पता चल जाएगा बेटा बैक कौन सी आवाज़ आ रही, ए की। तो ए की आवाज़ आती है तो हम क्या करते हैं, ए की दो मात्राएं लगाते हैं। हमने लिखा बैल। अब बेटा आपने इसी लाइन के नीचे सुंदर सा ऐसा ही लिखना है, गाय बैल। आगे बेटा हम लिखते हैं बकरी। क्या लिखना है बेटा हम? बकरी। तो हम बनाएंगे ब, सीधी लाइन लेंगे बेटा, गोलाई करेंगे, वहीं शुरू करेंगे, वहीं पे हम इसको ख़त्म करेंगे। ब क, सीधी लाइन, क री, री रख कौन सी मात्रा की आवाज़ है बेटा ये? ई की, शाबाश। जिसकी आवाज़ लंबी होती है, हम जोर लगा के बोलते हैं तो बड़ी मात्रा होती है, तो बड़ी मात्रा हमारी पीछे से आती है, बकरी। आगे हम लिखते हैं बेटा घोड़ा, घोड़ा, घ, घ बनाएंगे बेटा, वापस जाएंगे इसको इसी लाइन के बराबर ऊपर से इसको सीधी लाइन। घो यानी ओ की आवाज़ है तो ओ की मात्रा। ड़ा, सीधी लाइन लेंगे बेटा, छोटा सा लाइन आएगी, गोलाई करेंगे यहाँ से, इसको पहले डा बनाएंगे, डा के नीचे इसकी हमारी बिंदी आएगी, तो आ की आवाज़ तो आ की मात्रा। तो हमने क्या लिखा बेटा? घोड़ा लिखा हमने, घोड़ा। बेटा आप सुंदर सा लिखेंगे इसके नीचे बकरी घोड़ा। बेटा बोल बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए, आपको मात्रा पहचान होगी। सुंदर बनाइए, सुलेख लिखिए बेटा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।